दोस्तो एसेस राजा मुली के डिलेक्शन ना बनने वाली मेगा बजट फिल्म RRR जिसको हम सभी के बीच में साड़े चार सो करोड रुपे के बजट से तियार करा गया है आप सभी को पता होगा कि फिल्म का बस कितना बहतरिंग बना हुआ है यहां तक कि दोस्तो फिल्म के सूबे के और दोस्तो आफ्टरनून के इविनिंग के नाइट के सभी सोज हाउस फुल गए अपने पहले दिन और दोस्तो फिल्म को सभी लेंग्विज में काफी एदा प्य करा है वो वाक्य में काबिले तारीफ है जबकि दोस्तों फिल्म को हम सभी के बीच में तेलगू, तामिल, हिंदी, मललम, करनाडा, यूएसे और अमेरका में रिलीज करा गया है और आपको बता दें कि इस फिल्म को हमारे भारत भर में ही केवल 9000 इसकिनों पर लौंच करा गय 200 करोड रुपे कमा रही है और दोस्तों ये न्यूस दी है न्यूस एक्टिन ने हाला कि अभी तक ऑफिशल अपडेट निकल की नहीं आई है कि ये फिल्म अपने पहले दिन कितने करोड रुपे कमा चुकी है पर दोस्तों आपको बता दें कि सुतरों के हिसाब से और इवनिंग के सोज है उसके ओक्यूपेंसी 85 प्रतिशत की है आफ्टरून के सोज के ओक्यूपेंसी 90 प्रतिशत की है इवनिंग के सोज के ओक्यूपेंसी 55 प्रतिशत की है और नाइट के सोज के ओक्यूपेंसी 100 प्रतिशत की है तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आर आर अपने दूसरे दिन लगबग सो से डेड़ सो करोड रुपे की आपनिंग तो ले ही सकती है अब दोस्तो आपके ओपिनन क्या है कि ये फिल्म में क्या दो ही दिनों में अपना बज़ा रेकवर कर लेगी या फिन नहीं कमेंट करके चुरूर बताईएगा और दोस्तो आपके ओपिनना चेल को सस्क्राइब करना ना बुलिएगा जैहिंद वन्यमातरम